आज ना एक कन्फेशन करती हूँ आप लोगों के सामने। मैं भी ना पहले डेली सनस्क्रीन नहीं अप्लाई करती थी, बट आपको याद होगा आज से पाँच छः साल पहले इन ट्रक ड्राइवर की फ़ोटो इंटरनेट पर वायरल हुई थी। देखिए इनका फेस ध्यान से, इनके एक साइड पर बहुत सारे रिंकल हैं और दूसरी साइड पर फेस ठीक है। वेल because 365 days ये ड्राइवर का जॉब करते थे और फेस की जो साइड सन को एक्सपोज हुई उनकी, उस साइड बहुत सारे you know dark patches आ गए, रिंकल्स जल्दी आ गए और दूसरी साइड कंपैरेटिवली ठीक है। सो, इस बात से मैंने ये सीख ली कि सन केवल केवल टैनिंग नहीं देता है, रिंकल्स देता है, डार्क स्पॉट्स देता है, इवन समटाइम्स कैंसर भी देता है। तो इसलिए अपनी स्किन को सन से प्रोटेक्ट करना बहुत बहुत ज़रूरी है। सो रोज़ाना सनस्क्रीन लगाने लगी। तो आज के video में मैं बात करने वाली हूँ सनस्क्रीन की और ये video डेडिकेट करने वाली हूँ आमरीन को, जो कि मेरी प्यारी सी सब्सक्राइबर है। इन्होंने कल video में कमेंट करके मुझसे पूछा था कि पूजा इतने सारे वीडियोस बनाते हो, Natural Sunscreen का video ज़रूर बनाना because हमें उसकी बहुत ज़रूरत है। Because market के सनस्क्रीन या तो वाइट कास्ट छोड़ते हैं आपकी स्किन पर, जो कि दिखने में बहुत बहुत अजीब लगती है, आपका स्किन पैची लगता है, टैकी लगता है, या फिर सनस्क्रीन आपकी स्किन पर इतना हैवी फील करते हैं कि आपकी स्किन ब्रीद ही नहीं कर पाती है। आपको बहुत ज़्यादा स्वेटिंग होने लगती है जैसे ही आप सनस्क्रीन अप्लाई करते हो। एंड बहुत सारे लोगों की ये कंप्लेंट है कि पूजा सनस्क्रीन जब भी लगाते हैं ना चेहरा काला पड़ जाता है। तो आज के video में ये सारी प्रॉब्लम्स का इलाज आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ, because एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, चार चार Natural Sunscreen आप लोगों के साथ शेयर करूंगी, जो कि आपकी स्किन को काला तो नहीं बल्कि वाइटन करेंगे, लाइटन करेंगे। दूसरी चीज़, कोई वाइट कास्ट नहीं छोड़ेंगे। तीसरी चीज़, कोई केमिकल्स नहीं है इसमें, इसलिए हंड्रेड परसेंट नेचुरल है। और चौथी चीज़, इनको बनाना इतना कॉस्ट इफेक्टिव है। लाइक मार्केट से जो तीन सौ, चार सौ, पाँच सौ, हज़ार रुपये की सनस्क्रीन आप लेते हो, घर में आप पाँच से दस रुपए की कॉस्ट पे आसानी से बना सकते हो सनस्क्रीन। दूसरी चीज़, ये सनस्क्रीन जो मैं आपको बता रही हूँ ये यूवीए, यूवीबी दोनों रेज पर काम करेंगी, ब्रॉड स्पेक्ट्रम सनस्क्रीन्स हैं। तो ये सनस्क्रीन बताने से पहले एक छोटी सी जानकारी आपको देना चाहती हूँ, वो ये है कि हमारी स्किन की विंडोज अगर खुली हुई है ना, तो ऑब्वियसली सन जो है वो हमारी स्किन पर बहुत डैमेज करके जाएगा, उस पर बुरा प्रभाव छोड़ के जाएगा। You know, अगर हमारे घर के दरवाजे खुले हुए हैं तो कोई भी अंदर आ सकता है और you know कुछ भी कर सकता है। तो it's better कि आपकी स्किन को आप इतना सशक्त बनाएं, इतनी इम्यूनिटी उसकी बढ़ जाए कि सन डैमेज का कोई असर जल्दी से उस स्किन पर ना हो। उसके लिए क्या करना है, उसके लिए पांच छह चीजें हैं जो कि नेचुरली आपकी स्किन में मेलानिन के प्रोडक्शन को कम करती हैं और मेलानिन सेल्स जो हैं उनको निष्क्रिय करती हैं।
पहली चीज़ है केला। रोज़ाना एक केला ज़रूर खाएं। केले में नेचुरल पोटेशियम होता है, नेचुरल गोल्ड होता है, जो कि आपकी स्किन में मेलिनोसाइट्स की प्रोडक्शन को रिड्यूस करता है, स्किन पर ग्लो भी लाता है और सन डैमेज से बचाता है। दूसरी चीज़ है कैफीन। अगर आप ब्लैक टी या ब्लैक कॉफ़ी दिन में एक दो बार ले लेते हैं तो ये आपकी स्किन को सन डैमेज से बचाती हैं। तीसरी चीज़ है वॉलनट्स, यानी कि अखरोट। तीन से चार अखरोट अगर भीगे हुए रोज़ाना खा लेते हो तो ये आपकी स्किन की प्रोटेक्टिव शील्ड को और मजबूत कर देते हैं, ठीक है। चौथी चीज़ है कैरेट्स एंड क्यूकम्बर, बहुत इंपॉर्टेंट है ये आपकी स्किन के हाइड्रेशन को बनाए रखने के लिए और साथ ही साथ सन की हानिकारक किरणों से बचाने के लिए, तो इनको कंज्यूम ज़रूर करें। अगर एलोवेरा जूस का एक से दो चम्मच आप एक गिलास पानी में मिक्स करके पीते हो तो सन डैमेज होगा नहीं, टैनिंग जल्दी से आएगी नहीं आपकी स्किन पर, स्किन डिसकलरेशन हो जाता है, अनइवन स्किन टोन हो जाती है कई लोगों को, कई लोगों की गर्दन की स्किन कुछ और होती है, फेस की कुछ और होती है और फॉरहेड की कुछ और होती है, तो ये प्रॉब्लम नहीं आएगी अगर आप एलोवेरा जूस डेली पीते हो। तो इस तरह की डाइट अगर आप लोगे, डाइट में ये सब चीज़ें लोगे तो सन टैन का असर आपके फेस पर बहुत बहुत कम होगा। दूसरी चीज़ है एप्लीकेशन। जैसा कि मैंने पहले बताया, चार तरह के सनस्क्रीन घर में बनाना सिखाने वाली हूँ आपको, तो video में बने रहिएगा। और video अभी तक अच्छा लग रहा है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करना, because यही मेरी मोटिवेशन बनता है आप लोगों के लिए अच्छे अच्छे वीडियोस लाने की। तो पहली सनस्क्रीन जो कि हंड्रेड परसेंट नेचुरल है, बहुत इफेक्टिव है और जब आप घर में हो तो आप इसको लगाएंगे। बाहर अगर कड़कती धूप में जा रहे हो तो ये काम नहीं करेगी, लेकिन जब आप घर में हो, आपको थोड़े प्रोटेक्शन की ज़रूरत है तो आप ये सनस्क्रीन अप्लाई कर सकते हैं। सिंपल है, कोई खर्चा नहीं, घर में दूध है, नींबू है, दोनों चीज़ें यूज़ करेंगे। तो हम क्या करेंगे, चार चम्मच दूध लेंगे, उसमें एक चम्मच नींबू का रस लेंगे और दोनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। ये जो मिल्क कर्डल हो गया, ये Natural Sunscreen है। ट्वेंटी SPF का प्रोटेक्शन देती है ये सनस्क्रीन आपको। तो अपने हाथ पर लगाइए, अपने फेस पर लगाइए नहाने के बाद, एंड you are done. बहुत अमेजिंग तरीके से काम करती है। अगर डलनेस आ गई है स्किन पर तो उसको भी दूर करती है, कोई वाइट कास्ट नहीं छोड़ती है। आप हल्का सा लगाएंगे और उसके बाद स्किन को ऐसे ही छोड़ देंगे, इवन आपको मॉइस्चराइजर लगाने की भी जरूरत नहीं है, आपकी स्किन वैसे ही मॉइस्चराइज्ड हो जाएगी। ठीक है जी, अब बढ़ते हैं दूसरी सनस्क्रीन की तरफ, जो कि हाईली सेंसिटिव स्किन वालों के लिए बहुत बहुत अच्छे से काम करती है। SPF प्रोटेक्शन देती है आपको तकरीबन तकरीबन 25 टू 30 का, और साथ ही साथ ये ऑल वेदर सनस्क्रीन है, सभी मौसम में इसे आप लगा सकते हो, ड्राइनेस को भी कंट्रोल करती है और टोनर का खर्चा भी बचता है इससे। तो टोनर प्लस सनस्क्रीन है ये। करना क्या है, आपको लेना है 25 M L rose water. Rose water किसी भी ब्रांड का आप ले सकते हैं या घर पे बना सकते हैं। rose water के साथ साथ जो दूसरी चीज़ आप ऐड करेंगे, आधा चम्मच glycerine. Glycerine स्किन को मॉइस्चराइज करती है, हाइड्रेट करती है और साथ ही साथ सन की वजह से जो डैमेज हो गया है, जो स्किन आपकी झुलस गई है, उसको कूल एंड काम करती है। एंड अगला इंग्रेडिएंट है aloe vera gel.
दो से तीन चम्मच aloe vera gel मैं इसमें डाल रही हूँ। aloe vera gel में नेचुरल SPF 10 होता है और ये आपकी स्किन को सूद भी करता है, काम भी करता है, कूल भी करता है और सन टैन से तो बचाता ही है। तो सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लीजिएगा और एक spray bottle में डाल लीजिएगा, फ्रिज में रखिए। रोज़ाना नहाने के बाद इसे फेस पर, अपनी body पर अप्लाई कर लीजिए। Natural Sunscreen है, कोई साइड इफेक्ट नहीं है, कोई वाइट कास्ट नहीं है और रिजल्ट्स बहुत बहुत अच्छे देती है। लेकिन ये सन के माइल्ड एक्सपोजर के लिए, लाइक 11 बजे तक की धूप के लिए, अगर आप आ, बहुत ज़्यादा कड़कती धूप में जा रहे हो तो उसके लिए दो सनस्क्रीन जो आगे बता रही हूँ वो काम आएंगे। अगला सनस्क्रीन है कैरेट सनस्क्रीन। आपको मैं बता दूं, कैरेट में 35 SPF होता है। जी हाँ, आपको सूरज की हानिकारक किरणों से बचाती है ये, इसीलिए कैरेट खानी भी है और कैरेट की सनस्क्रीन लगानी भी है। तो क्या करना है, ये मैंने एक कैरेट ली है, इसको कद्दूकस कर लिया है और कद्दूकस करने के बाद इसका जूस एक्सट्रैक्ट कर लेंगे। तकरीबन दो से ढाई चम्मच जूस मैं इसमें यूज़ करूँगी। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच rose water. स्किन को कूल एंड काम करेगा और सन से झुलसी हुई स्किन को भी ठीक करेगा। अच्छा, ये सनस्क्रीन आपको सन के एक्सपोजर में जो सन डैमेज होता है उससे बचाएगी तो है ही, साथ ही साथ अगर ऑलरेडी डैमेज्ड है स्किन तो उसको भी रिपेयर करने का काम करेगी। इसमें जो नेक्स्ट इंग्रेडिएंट आप ऐड करोगे वो है aloe vera gel. तीन चम्मच aloe vera gel इसमें डालेंगे। Aloe vera gel again SPF देता है आपको और स्किन के पीएच बैलेंस को भी मेंटेन करता है। और अब डालेंगे एक विटामिन ई का कैप्सूल जिसमें कि 5 SPF होता है। तो टोटल ये 50 SPF का आपका सनस्क्रीन बन गया। अच्छे से मिक्स कीजिए, एक बॉटल में भर कर रखिए, अपने फेस पर, अपनी body पर लगाइए। अच्छा, एक मैं चीज़ आपको बता दूं, सनस्क्रीन ऐसा नहीं है कि आपने सुबह लगा ली तो पूरा दिन चलती है। आपने अगर 9 बजे सनस्क्रीन लगाई है तो मैक्सिमम टू मैक्सिमम वो चार घंटे तक वर्क करेगी। दोबारा एक बार आपको सनस्क्रीन लगानी होगी। कोई भी सनस्क्रीन हो, चाहे मार्केट की अच्छी से अच्छी महंगे वाली सनस्क्रीन हो, वो भी तीन से चार घंटे ही वर्क करती है और ये घर वाली भी इतनी ही वर्क करेगी। तो आपको चार घंटे के बाद एक बार सनस्क्रीन की कोटिंग दोबारा करनी होती है। और अब बढ़ते हैं अगली सनस्क्रीन की तरफ, वो है ये क्यूकम्बर सनस्क्रीन। क्यूकम्बर में सिलिका होता है और साथ ही साथ इसमें होता है SPF 25, जो कि आपकी स्किन को कूल एंड काम भी करता है क्यूकम्बर, और साथ ही साथ सन की UVA और UVB rays से भी बचाता है। तो क्यूकम्बर लिया हाफ, उसको पील करके उसको ग्रेट कर लिया है, जूस इस तरह से निकाल लेंगे। चार चम्मच मैंने क्यूकम्बर जूस लिया है, उसमें मैं ऐड कर रही हूँ दो से तीन चम्मच aloe vera gel. Aloe vera gel क्या करता है मैं ऑलरेडी आपको बता चुकी हूँ और अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ एक चम्मच वॉलनट ऑयल, यानी कि अखरोट का ऑयल, जो कि Natural Sunscreen है, जो कि जो मेलिनोसाइट्स बनते हैं ना उनको निष्क्रिय करने का काम करता है। वॉलनट ऑयल या अखरोट का ऑयल अगर आपके पास नहीं है तो आप इसकी जगह स्वीट आमंड ऑयल यानी कि बादाम रोगन भी ले सकते हो। एंड इसे आपने अच्छे से मिक्स कर लेना है जब तक कि ये ट्रांसल्यूसेंट सा टेक्सचर ना आपको मिल जाए। तो ये हमारी क्यूकम्बर सनस्क्रीन बन गई है। ये SPF 40 का प्रोटेक्शन आपको देती है। ये दोनों सनस्क्रीन हैवी ड्यूटी हैं। शुरू वाली जो दोनों सनस्क्रीन मैंने बताई हैं वो जब घर में हो तो अप्लाई करो, बाहर जा रहे हो जब 12 टू 3 की धूप में जा रहे हो तो आप या तो कैरेट सनस्क्रीन अप्लाई करना या क्यूकम्बर करना। और बहुत सिंपल है इनको बनाना। आप बना के फ्रिज में रखिएगा, 20 से 25 दिन भी ये सनस्क्रीन ख़राब नहीं होगी। उसके बाद आप दूसरा बैच बना सकते हैं। और नेचुरल चीज़ें हैं इसमें। कई लोग कहते हैं कि जिंक ऑक्साइड यूज़ करो, जिंक ऑक्साइड भी असल में केमिकल ही है और वो वाइट कास्ट भी छोड़ता है और आपकी स्किन को लाइटन और वाइटन नहीं करता है, ठीक है। तो जिंक ऑक्साइड को छोड़ो, बिना जिंक ऑक्साइड के भी आप घर में इस तरह से चार तरीके की सनस्क्रीन बना सकते हो। तो कैसा लगा है ये video ज़रूर कमेंट करके मुझे बताइएगा। लाइक आई थिंक अभी तक कर दिया होगा, नहीं किया तो अभी कर देना, क्योंकि यही तो मुझे देता है मोटिवेशन आप लोगों के लिए अच्छे वीडियोस लाने की। एंड आमरीन, आपको ये video कैसा लगा, मैं आपकी क्वेरीज को शांत कर पाई या नहीं, ज़रूर कमेंट करके मुझे बताइएगा। इस video को शेयर कीजिएगा। पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। मैं आपसे मिलूंगी एक अमेजिंग से video के साथ। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा, खुश रहिएगा और खुशियां ही बांटिएगा, बिकॉज जब हम दूसरों के लिए खुशियां देते हैं, खुशियां बांटते हैं, तो वो जो वाइब्स जनरेट होती है उनकी तरफ से हमारे लिए और हमारी तरफ से उनके लिए, वो वाइब्स हमें स्वास्थ्य के साथ साथ सुंदरता भी देती हैं, हमारे ऑरा को बढ़ाती हैं। और ऑरा जितना आपका बढ़ता जाएगा, जितना स्ट्रांग होता जाएगा, उतने ही आप स्वस्थ होते जाओगे, सुंदर होते जाओगे। तो ये था आज का video. कल मिलेंगे फिर से एक नई रेमेडी के साथ। तब तक के लिए ध्यान रखिएगा। Bye bye.